सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। तो इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS और Rajasthan State Open Board class tenth के अंतर्गत जो इंग्लिश विषय है, इस विषय का चैप्टर नंबर वन पढ़ेंगे, SnakeBite यानी कि सांप का काटना। तो ये जो चैप्टर है उसके नरेटर राजा है। तो राजा ने अपने जीवन में कोई घटित एक घटना है उसके बारे में ही इस चैप्टर में लिखा है। तो देखिए, आपने भी जो कभी कुछ जानवर को छेड़ा होगा, ठीक है, तो इसके लिए आपके जो बड़े, जो भी घर में बड़े होते हैं आपके, उन्होंने उसके बारे में आपको बताया होगा, आपको मना किया होगा, ठीक है, कि किस तरह से जब किसी जानवर को छेड़ा जाता है तो किस तरह से जानवर अपना रिएक्ट करता है, है ना। इसके अलावा जानवर क्या अनुभव करता है, है ना। तो यही स्टोरी जो है, एक जो राजा है, नरेटर राजा है, is an innocent young boy है। इनोसेंट यंग बॉय यानी कि एक वो मासूम युवा है जिसको नहीं पता है कि जानवर को छेड़ना उचित नहीं है, ठीक है, वो कैसे रिएक्ट करेगा। तो एक इनोसेंट जो यंग बॉय है यानी कि मासूम युवा है, उसके ऊपर ही लिखी है ये कहानी है जो कि राजा ने खुद ने लिखी है, है ना। तो राजा जो है वो बड़ा ही एडवेंचर है। एडवेंचर्स का मतलब कि वो प्रकृति के साथ में और उसको बहुत अच्छा लगता है नए नए, है ना, क्रिएचर करना, ठीक है, और जीवों के साथ में, स्नेक के साथ, जो प्रकृति में जो स्नेक है, जीव है, जैसे कि बीज है यानी कि मधुमक्खियाँ है, उनके साथ वो ज़्यादा खेलता रहता है, ठीक है। तो इसी के ऊपर ये कहानी लिखी गई है। तो जो ग्रैंडफादर है, तो इन्हीं चीज़ों को लेकर, इन्हीं इससे संबंधित वो बहुत ज़्यादा उससे चिंतित रहते हैं कि ये जो बच्चा है वो है तो मासूम, लेकिन ये है ना जो प्रकृति में जो भी जीव है, जैसे स्नेक है या जो मधुमक्खियाँ वगैरह है, उनके साथ वो छेड़खानी करता रहता है। तो इससे लेकर वो ज़्यादा चिंतित है। तो ये चैप्टर उसी के ऊपर आधारित है कि है ना, जब राजा को एक जो एक वो जो स्नेक को अपने हाथ में ले लेता है, जो इसमें अपन कह सकते हैं कि नारियल का जो खोल होता है, जो टाइट वाला खोल होता है, नारियल का छिलका होता है टाइट वाला, उसके अंदर जो वो स्नेक चला जाता है। तो राजा उस स्नेक को, उस खोल को अपने हाथ में ले लेता है और उससे पहले उसको एक मधुमक्खी काट जाती है, ठीक है। तो ग्रैंडफादर जो उसके होते हैं, जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं, जो दादा दादी होते हैं, उसको ये लगता है कि इसको जो है स्नेक ने ही काट लिया। तो उसी की वजह से वो स्नेक के काटने के कारण, यानी वो सोचते हैं, ये सोचते हैं कि इसको तो स्नेक ने काटा है, जबकि राजा बताना चाहता है कि उसको एक जो है मधुमक्खी ने काटा, लेकिन फिर भी ग्रैंडफादर उसकी कोई बात सुनते नहीं, उसको बोलने का मौका नहीं देते और उसको जो है एक ऐसे व्यक्ति के पास ले जाता है जो SnakeBite का इलाज करता है, यानी वो झाड़ फूक करता है। तो देखते हैं कि आगे क्या घटित हुआ है, क्या क्या हुआ इस स्टोरी के अंतर्गत। तो यही सब चीज़ें इस स्टोरी के अंतर्गत बताई गई हैं। तो पढ़ते हैं आगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को शेयर करें और अच्छा लगे तो लाइक करें। तो बढ़ते हैं आगे। तो देखिए, यहाँ से आपका चैप्टर स्टार्ट होता है।
देखो, one day I saw small snake in the in the compound. तो राजा कह रहा है कि वन डे एक एक दिन मैंने देखा एक स्मॉल, जो स्मॉल यानी एक छोटा सा स्नेक है, एक छोटा सा सांप है, मैंने कंपाउंड में यानी ग्राउंड में देखा। It was crawling along slowly but when it saw me it moved it moved away quickly and hide itself in a coconut shell. तो राजा कह रहा है कि it saw crawling along along slowly, यानी कि वो जो है बहुत धीरे धीरे क्रोली यानी चलना, यानी कि जो सांप की जो गति होती है, जो घुमावदार गति होती है, जो सांप चलता है इस तरह घुमावदार गति जो सांप की होती है, ठीक है, तो सांप इसी तरह से चलता है घूम घूम के, ठीक है, तो वो घूम के चल रहा था, ठीक है, तो लेकिन जैसे ही वो धीरे धीरे चल रहा था, लेकिन जैसे उसने मुझे देखा, ठीक है, तो वो जल्दी से चला, उसका मूवमेंट तेज हो गया और वो जो है एक कोकोनट का शेल था, यानी कि जो नारियल का जो खोल था, आप जो नारियल लेके आते हो तो नारियल का जो छिलका होता है ऊपर जो, जो उसकी छिलके वगैरह उतरने के बाद जो अंदर जो एक टाइट शेल निकलता है, यानी कि जो हार्ड उसका जो छिलका होता है उसके अंदर फिर कोकोनट निकलता है, तो वो जो हार्ड वाला जो छिलका था, है ना, शेल था, उसके अंदर वो अपने आप को छुपा लेता है। कौन छुपा लेता है? हाइड करना इटसेल्फ, अपने आप को छुपाता है। कौन छुपाता है? वो जो सांप का जो छोटा सा सांप था वो उसको उसमें छुप जाता है। I quickly went near and close the mouth of the coconut shell with a stone. तो राजा कह रहा है कि आई क्विकली वेंट नियर, यानी कि मैं जल्दी से उसके पास गया, एंड क्लोज, और मैंने जल्दी से उसको बंद कर दिया, उसके माउथ को। किसके माउथ को बंद किया? तो उसने राजा ने जो है वो कोकोनट के जो शेल था, कोकोनट का जो मुंह था जहाँ से सांप उसने अंदर घुसा था, उसको उसने एक स्टोन से उसको बंद कर दिया, यानी कि कोकोनट के शेल के जो मुँह था उसको उसने स्टोन से बंद कर दिया। Then तब I took the shell and and run to grandmother, और इस तरह से फिर मैंने उस शेल को अपने हाथ में लिया और फिर मैं ग्रैंड मदर की तरफ चला गया। यानी कि जो राजा है उसने जो कोकोनट शेल में जब सांप चला गया तो उसके मुंह को उसने पत्थर से बंद किया और शेल को उसने उठाया और फिर ग्रैंड मदर के पास चला गया। Look grandmother, I cried, I have catch a catch a snake. तो फिर ग्रैंड मदर के पास जाके राजा क्या कहता है कि लुक ग्रैंड मदर की देखो ग्रैंड मदर, देखो दादी माँ, आई क्राइड यानी कि मैं चिल्लाया, यानी मैं जोर से बोला, चिल्लाया कि देखो कि मैंने सांप को पकड़ा है। तो इस तरह से राजा थोड़ा मासूम बच्चा है, है ना, बच्चे इस तरह की शैतानियाँ करते रहते हैं, कुछ भी चीज़ पकड़ लेते हैं क्योंकि वो ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं, ठीक है। स्नेक, आप ग्रैंड मदर बोले स्नेक, यानी ग्रैंड मदर जो है वो चिल्ला के बोलती है या फिर वो अचंभित होती है, है ना, घबराहट हो जाती है कि स्नेक। जब भी अभी हमें कोई आके बोले कि मैं सेल सांप पकड़ के लाया कोई अपना हमारा कोई छोटा बच्चा, तो हम चौंक जाएंगे, डर जाएंगे कि अरे इसने स्नेक पकड़ लिया। तो कि snake asked grandmother grandmother in alarm, तो ग्रैंड मदर ने जोर से अलार्म किया, यानी जोर से वो चिल्लाई, ठीक है।
सी सा सॉक्ट यानी कि सी वाज सॉक्ट यानी वो जो है सॉक्ट हो गई यानी अचंभित हो गई थी। सी क्राइड फॉर हेल्प, वो सहायता के लिए चिल्लाई। कौन चिल्लाई? ग्रैंड मदर सहायता के लिए चिल्लाई। Grandfather come, grandfather came running, grandfather जल्दी से दौड़ कर आए। When he learn that I had snake in the shell, he snatch the shell and throw it away. देखो जब ग्रैंड मदर चिल्लाई, ठीक है, और ज़ोर से उसने सहायता के बारे में, सहायता के लिए वो ज़ोर से चिल्लाई, तो उस समय क्या हुआ, ग्रैंडफादर जो है जल्दी से दौड़ के आए। और जब उनको ये पता चला, when learn that, यानी जब इसके बारे में उनको पता चला कि मेरे हाथ में जो शेल है उसके अंदर सांप है, है ना, तो I had snake in the shell, कि मेरे पास जो शेल के अंदर स्नेक है, सांप है। He snatch the shell in and throw away it away, तो उन्होंने उसको स्नेक किया, छीना, मेरे से वो सेल छीन के उसको उसने दूर फेंक दिया। किसने? ग्रैंडफादर ने, दादाजी ने उसको दूर फेंक दिया। The snake crawled away and disappear behind some bushes. देखो तब स्नोक क्या हुआ, स्नोक क्रॉल्ड अवे यानी कि स्नोक जो स्नेक है, जो सांप है, तुरंत भाग गया वहाँ से और डिसअपेयर हो गया, यानी वो तुरंत ही झाड़ियों के अंदर छुप गया, यानी कि अब वो दिखाई नहीं दे रहा था। तो इस तरह से जो उसके ग्रैंडफादर थे, जब उन्होंने वो कोकोनट शेल को दूर फेंक दिया तो अब वो जो सांप है वो आज़ाद हो गया और वो जल्दी से निकल कर बुशेस के पीछे यानी कि झाड़ियों के अंदर वो छुप गया। ठीक है, तो अब देखो grandfather warned me never to go near snake because snake were very dangerous. तो ग्रैंडफादर जो उनको वार्न करते हैं, उनको चेतावनी देते हैं कि इसको राजा को, मी यानी कि राजा, राजा खुद अपनी स्टोरी बता रहा है कि ग्रैंडफादर उसको जो है चेतावनी देते हैं कि कभी भी आप स्नेक के पास नहीं जाओगे, ठीक है, क्योंकि स्नेक बहुत ही डेंजरस होते हैं, क्योंकि आपको आप खुद जानते हो कि ना स्नेक जो होते हैं बहुत जहरीले होते हैं। कुछ स्नेक ऐसे हैं जिस जो बहुत विषैले होते हैं, जो काट सकते हैं, ठीक है, और उनका विष चढ़ सकता है। तो इसी तरह से है ना, तो वो राजा को वार्न करते हैं, उनको चेतावनी देते हैं कि आइंदा से तुम कभी भी इस तरह से स्नेक के पास नहीं जाओगे, स्नेक के साथ नहीं खेलोगे। Later in the evening I try to catch a bee and it stung me on my finger. अब देखो, अब राजा ने क्या किया, देखो सुबह तो उसने क्या पकड़ा था, स्नेक को पकड़ा था, लेकिन इवनिंग में उसने क्या किया, वो ट्राई कर रहा था, एक है ना मधुमक्खी को पकड़ने का ट्राई कर रहा था, और मधुमक्खी ने उसको क्या किया, उसकी फिंगर पे मधुमक्खी ने स्टंग कर लिया, यानी डंक मार दिया, उसको काट लिया। ठीक है, I felt sharp pain, यानी मैं जो है राजा कह रहा है कि मैं बहुत शार्प पेन महसूस कर रहा था, यानी कि मुझे वो पेन है बहुत ज़्यादा हो रहा था। किसका काटने से? उसको मधुमक्खी ने काट लिया था। तो इसलिए देखो अब राजा एडवेंचर है, यानी कि वो नए नए शैतानियाँ करते रहते हैं। तो सुबह तो उसने जो है स्नेक को पकड़ा, अब शाम को वो उसको मधुमक्खी के साथ खेल रहा था, तो मधुमक्खी ने उसको काटा, जिसके कारण उसको बहुत ज़्यादा पेन फिंगर पर हो रहा था। I run to grandmother and told her that I had been bitten and wanted her to do something to stop the pain. अब वो दौड़ के कहाँ गया, दौड़ के अपने ग्रैंड मदर के पास गया, यानी अपनी दादी के पास गया। And told that her that, and उनको कहा I had been bitten and wonder, यानी कि and wanted her to do some. देखो मैं को जो है, हाँ, मुझे कुछ किसी ने कुछ काटा है, ठीक है, वो बता नहीं पा रहा है क्या काटा है, तो वो कह रहा है कि I had बिटन यानी मुझे कुछ काट लिया है, ठीक है, और I wanted यानी कि मैं महसूस कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप क्या करो, आप जल्दी से कुछ कीजिए ताकि मेरा जो ये पेन है वो स्टॉप हो जाए, मेरा पेन है, मेरा जो दर्द है वो रुक जाए। Grandmother thought that I had been bitten by a snake. अब ग्रैंड फादर ये सोचती है, ग्रैंड मदर ये सोचती है, उसकी, उसकी दादी ये सोचती है कि उसको जो है स्नेक ने ही काटा है। She called out to grandfather, वो ग्रैंड फादर को बुलाती है, ठीक है, come and see what was, what was happen to Raja की देखो राजा के साथ क्या हो गया है, राजा को किसने काटा है। तो इस तरह से वो अपने जो है उसके ग्रैंडफादर को बुलाती है, आवाज़ देती है कि जल्दी से आइए और देखिए राजा को क्या हो गया है। Grandfather come on at once, तो ग्रैंडफादर तुरंत वहाँ पर आते हैं। He looked at me, he look at my finger and there was a blue mark. तो वो उसके फिंगर्स को देखते हैं, कौन देखते हैं, ग्रैंडफादर, कि वो राजा के फिंगर को देखते हैं एंड और वो देखते हैं कि उसकी फिंगर पर ब्लू मार्क्स हो गया है। और वो किसने काट, किसके काटने से हुआ था, वो स्नेक, स्नेक के काटने से नहीं हुआ था, उसको मधुमक्खी ने काटा था। लेकिन ग्रैंड मदर ने क्या सोचा कि इसको स्नेक ने काटा है। Without a word he took me in his arm and start running. तो बिना कुछ एक शब्द बोले, विदाउट ए वर्ड यानी बिना कुछ एक शब्द बोले उन्होंने मुझे अपने गोद, अपने बाजुओं में लिया, यानी गोद में लिया और स्टार्टिंग रन यानी वो दौड़ने लगे, है ना। He run across the garden and through to paddy field. तो इस तरह से उन्होंने जो है गार्डन को क्रॉस किया, यानी गार्डन को पार किया। वो दौड़े जा रहे थे मुझे गोद में लेकर, है ना। गार्डन आया रास्ते में, उसको पार किया, फिर है ना पेडी फील्ड यानी चावल के जो खेत आए, है ना, उसको उन्होंने पार किया और वो चले जा रहे थे बिना कुछ एक शब्द बोले, फटाफट वो दौड़ रहे थे। He run and run and did not stop until he reach he reached a small house quite some distant away, distance away from our home. यानी कि वो तुरंत दौड़ते ही दौड़ते जा रहे थे, वो कहीं भी नहीं रुके, जब तक नहीं रुके जब तक कि वो उन दूरी को पार नहीं कर लिया जहाँ तक उनको पहुँचना था। जहाँ तक वो नहीं पहुँच पहुँचे यानी जहाँ तक उनको जाना था वहाँ तक वो उस घर तक नहीं पहुँचे, तब तक वो रुके ही नहीं, वो चले ही जा रहे थे। Then he shouted for the man who lived here. तो उसके बाद उन्होंने क्या किया, उस व्यक्ति को आवाज़ दिया, ज़ोर से उन्होंने आवाज़ दिया जो कि उस घर में रहता था, जो कि वहाँ पर रहता था। तो उस घर में जो व्यक्ति रहता था उसको उन्होंने आवाज़ दिया। तो आप जानते हो कि जब पता चल जाता है कि है ना इसको तो स्नेक ने काट लिया है, तो फिर हम है ना बिना कुछ बोले फटाफट उसको है ना डॉक्टर के पास ले जाते हैं। लेकिन ये तो किसी व्यक्ति के पास लेके गए थे, वो व्यक्ति कौन था, ठीक है। तो वो तुरंत कुछ बोले, एक साथ बोले ही ग्रैंड फादर उसको गोद में उठा के तुरंत भागे जा रहे थे और वहाँ तक भागे जहाँ तक कि वो जिस घर तक वो जिन, जिस व्यक्ति तक वो पहुंचना चाहते थे वहाँ तक नहीं पहुँचे, तब तक वो तुरंत दौड़े ही जा रहे थे। रास्ते में क्या क्या आया, रास्ते में गार्डन आया, ठीक है, बगीचा आया, उसके बाद में उन्होंने क्या पार किया, उन्होंने एक है ना जो चावल के खेत थे वो उन्होंने पार किया और तुरंत दौड़े जा रहे थे, है ना, और तुरंत वो पहुँचे उस घर तक, ठीक है, जो कि कुछ ही दूरी पर था, और वो उन्होंने उस व्यक्ति को आवाज़ दिया जो कि उस घर में यानी उस हाउस में रहता था, उस होम में रहता था। And old grey haired man come out of the house. तो उन्होंने देखा कि अब राजा ने क्या देखा कि एक ओल्ड ग्रे यानी कि एक बूढ़ा सा भूरे बालों वाला एक व्यक्ति जो है उस घर से बाहर आया। He knew the cure for snake bite, वो जानता था, क्योर यानी इलाज जानता था, SnakeBite का यानी कि सांप के काटने का इलाज वो जानता था। Grandfather father ask him to cure me, तो ग्रैंड फादर ने उसको कहा, पूछा कि वो इसका इलाज कर सकता है, इसका इलाज करे कि मेरे को जो है स्नेक ने काट लिया तो इसका वो इलाज करे, ठीक है। The old man took me inside, तो ओल्ड मैन ने मुझे वो अंदर लेके चले गए। He looked at my finger and then ask me to side sit down and not to move. तो उन्होंने क्या किया, वो मुझे अंदर लेके गए, वो ओल्ड मैन थे जो बूढ़े व्यक्ति थे जिनके पास मेरे मेरे दादाजी मुझे लेके आए थे, वो मुझे अंदर ले गए और he looked at my finger, उन्होंने मेरी उंगली को देखा और मुझे वहाँ कहा कि आप एक साइड में चुपचाप बैठ जाओ, बिना हिले डुले चुपचाप वहाँ पर मुझे बिठा लिया। I sat on grandfather is lap. तो जब उसने यानी कि जो जो ओल्ड मैन था उसने राजा को वहाँ बिठा लिया और उसको हिलने डुलने के लिए मना कर दिया, तो राजा ने क्या किया, राजा जो है राजा जो है it sat on grandfather's is lap, यानी वो ग्रैंडफादर की गोद में बैठ गया। The old man then took some water in a small brass vessel, तो जो ओल्ड मैन था उन वो जो है ब्रास वेसल, ब्रास वेसल का मतलब होता है कि पीतल के बर्तन में थोड़ा सा पानी लेकर आया, ठीक है। तो छोटा सा पीतल का बर्तन था, स्मॉल ब्रास वेसल के अंदर सम वाटर वो लेकर आया, ठीक है। Sat in front of us, यानी वो हमारे सामने बैठ गया। एंड स्टार्टेड रिसीटिंग सम मंत्र, और वो जो है रिसीटिंग मंत्र यानी कि वो जोर जोर से मंत्रों का उच्चारण करने लगा। जिस तरह से कोई झाड़ फूक करता है तो मंत्र बोलता है ना, तो वैसे ही वो जो ओल्ड व्यक्ति था, ओल्ड मैन था, वो जो मंत्रों का उच्चारण करने लगा, जोर जोर से बोलने लगा। I wanted to tell him that it was a bee and not a snake that had bitten me. लेकिन राजा राजा कह रहा है कि मैं चाहता था उसको बताना कि ये मुझे एक मधुमक्खी ने काटा है, ना कि स्नेक ने, ना कि मुझे किसी सांप ने काटा है, है ना। But grandfather held me tight and did not allow me to talk talk, है ना। लेकिन ग्रैंडफादर ने जो है मुझे बहुत टाइटली पकड़ रखा था, बहुत टाइट उसने मुझे, उन्होंने मुझे पकड़ रखा था और वो मुझे बोलने की इजाज़त नहीं दे रहे थे। Grandmother too had arrived by then and some other people with her. तो उसके बाद ग्रैंड मदर भी वहाँ पर आ गई, यानी मेरी दादी जी भी वहाँ पर आ गई और सम कुछ और पीपल भी, यानी कुछ और लोग भी वहाँ पर उस घर में आ चुके थे। कहाँ पर? जहाँ पर ओल्ड मैन उसका इलाज कर रहा था, ओल्ड मैन के हाउस में।
They looked sad and silently watch me, यानी कि वो सभी सैड थे, यानी वो सभी क्या थे, दुखी थे, क्योंकि वो सोच रहे थे कि राजा को किसने काटा है, राजा को स्नेक ने काट लिया, क्योंकि राजा की उंगली के ऊपर एक ब्लू मार्क भी हो गया था, है ना। तो क्योंकि फिंगर उसने देखा तो ब्लू मार्क उसको दिख रहा था ओल्ड मैन को भी, तो सभी यही सोच रहे थे कि इसको ब्लू मार्क जो हुआ है यानी कि एक स्नेक ने काटा है। तो सभी साइलेंट थे और चुपचाप राजा को देख रहे थे और दुखी भी थे। By this time the pain in my finger had stopped, but still I had to sit there and get cured of snake bite. लेकिन बट दिस टाइम यानी उसी समय the pain in my finger यानी कि मेरे फिंगर का जो दर्द है वो कम हो गया। देखो जो मधुमक्खी काटती है तो उसका दर्द थोड़ी देर तक ही रहता है ना, क्योंकि मधुमक्खी को काटे हुए बहुत देर हो गया था, तो इस वजह से जो राजा की जो उंगली पर जो मधुमक्खी ने काटा था उसका दर्द अपना आप ही बंद हो गया। लेकिन फिर भी I had to sit there, लेकिन फिर भी मुझे वहाँ बैठना पड़ा। उस इलाज SnakeBite के इलाज के दौरान मुझे वहीं पर रहना पड़ा, वहीं पर मुझे बैठे रहना पड़ा और मुझे वो SnakeBite का इलाज लेना पड़ा। आफ्टर ए फ्यू मिनट्स, कुछ समय बाद में, कुछ मिनट बाद में, the old man got up, washed my finger and gave me some water to drink. तो कुछ समय बाद वो ओल्ड मैन जो है, जो बुजुर्ग व्यक्ति है, वो उठा और उन्होंने मेरे फिंगर को जो है वाश किया, धोया और मुझे कुछ पानी पीने के लिए दिया, यानी थोड़ा सा मुझे पानी उन्होंने पिलाया। He asked me to keep quiet for some more time. तो उन्होंने मुझे कहा कि कुछ समय आप अभी भी चुप रहोगे, यानी कुछ समय तक आप बोलोगे नहीं, शांत रहोगे। Then he turn to grandfather and said thank God your brought Raja in time. यानी कि फिर वो कुछ समय वो दादाजी की तरफ मुड़े, टर्न टू ग्रैंडफादर, यानी कि दादा, तब फिर वो दादाजी की तरफ मुड़े और दादा की तरफ मुड़े, ग्रैंडफादर की तरफ मुड़े और कहा कि भगवान का शुक्रिया है ना कि हम राजा को बचा सके, आप राजा को समय पर मेरे पास ले आए। It he is out of dangers now, यानी अब वो खतरे से बाहर है। It was indeed a poisonous snake that bit bite him. तो ये कह रहे हैं कि अब ये जो खतरे से बाहर जो स्नेक ने इसको काटा था वो बड़ा ही डेंजरस था, यानी कि बहुत ही जहरीला था। तो ये बात कौन कह रहा है, ये बात बोल रहा है वो old man. Grandfather, grandmother and all others thanks the old man for the magic cure. तो ग्रैंडफादर है, ग्रैंड मदर है और बाकी जो और भी लोग वहाँ खड़े थे उन्होंने उस ओल्ड मैन को thanks किया, ओल्ड मैन को धन्यवाद दिया इस मैजिक क्योर के लिए, यानी कि इस मैजिक के लिए उपचार के लिए, इस जादुई उपचार के लिए उन्होंने उसको धन्यवाद दिया। वन ऑन रिटर्निंग होम, यानी कि ऑन रिटर्निंग होम यानी घर आने के बाद में ग्रैंडफादर सेंड हिम गिफ्ट। तो ग्रैंडफादर ने उस व्यक्ति के लिए, उस ओल्ड मैन के लिए कुछ जो है कुछ गिफ्ट उसको भेजे। क्यों भेजे? क्योंकि उन्होंने राजा का इलाज किया था। तो इस तरह से ये जो चैप्टर है वो आपका कंप्लीट होता है। तो इस तो ये जो आपका चैप्टर है, है ना, ये कंप्लीट है। तो उम्मीद है कि आज चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो बार बार चैप्टर को पढ़िए ताकि, क्योंकि देखो एग्जाम के अंदर आपके चैप्टर के अंदर से क्वेश्चन आते हैं, साथ में आपके सीन पैसेज भी आते हैं। सीन पैसेज यानी कि आपके चैप्टर में से कोई पैराग्राफ आएगा, जैसे आपके हिंदी में पैराग्राफ आता है, है ना, पाठों के अंदर से, वैसे इंग्लिश में भी आता है, वहाँ से आपको क्वेश्चन के आंसर देने होते हैं। तो जब आपका क्वेश्चन चैप्टर से पढ़ा हुआ होगा तो आप तुरंत पहचान लोगे कि कौन से चैप्टर से है, उस चैप्टर की स्टोरी क्या है, तो आप आसानी से आंसर दे पाओगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।